kriya sharir. kriya sharir में आज का हमारा Topic है स्रोतस शारीर। बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ आयुर्वेदा में यह Topic अलग से बताया गया है स्रोतस, और यह जो है ये हमें फाइव मार्क्स के लिए शॉर्ट आंसर क्वेश्चन में भी पूछा जा सकता है कि स्रोतस के बारे में बताइए। तो सबसे पहले हम इसकी व्याख्या बताएंगे। श्रवणात् स्रोतांसी, यह दो शब्द की है, श्रवणात् स्रोतांसी इसका मीनिंग। उसके बाद फिर हम आचार्य चरक अनुसार या आचार्य सुश्रुत अनुसार कोई भी श्लोक लिख सकते हैं, याद रहा तो दोनों श्लोक लिख दें। उसके बाद फिर हम इसका स्वरूप लिखेंगे, स्वरूप कैसा होता है। उसके बाद फिर हम लिखेंगे इसके भेद, जो आचार्य चरक अनुसार, आचार्य सुश्रुत अनुसार। और फिर उसके बाद हम एंड में हमारी एक टेबल बना देंगे जो मेन टेबल है जिसे हमें अच्छे से आनी चाहिए। तो आज का हम Topic शुरू करते हैं स्रोतस। सबसे पहले हम इसकी व्याख्या देखेंगे। श्रवणात् स्रोतांसी, यह इसकी व्याख्या है। श्रवणात् स्रोतांसी, शरीर के सभी भाग जहाँ श्रवण क्रिया यानी कि गति क्रिया जहाँ होती है वे स्रोतस होते हैं। शरीर के वे सभी भाग जहाँ श्रवण होता है, श्रवण क्रिया होती है या गति क्रिया होती है, वे स्रोतस होते हैं। जिससे स्राव निकलता हो वह स्रोतस है। यावन्त पुरुषे मूर्तिमन्तो भाव विशेष तावन्ता एव अस्मिन् स्रोतसां प्रकार विशेष। चरक शारीरस्थान फिफ्थ चैप्टर का थर्ड श्लोक। यावन्त पुरुषे मूर्तिमन्तो भाव विशेषा तावन्त एव अस्मिन् स्रोतसां प्रकार विशेष। पुरुष में जितने ही मूर्तिमान यानी कि जितने दृष्टमान जो हम देख सकते हैं, ऐसे भाव विशेष, ऐसी वस्तुएं हैं, उतने ही पुरुष में जो है स्रोतों के प्रकार या भेद होते हैं। यह आचार्य चरक जी ने श्लोक दिया है। मूलात् खाद्रंतम खादंतरम सॉरी मूलात् खादंतरम देहे प्रसक्तम स्वभिवाहियत स्रोतसिति विज्ञेयम शिराधमनी वर्जितम। यह आचार्य सुश्रुत अनुसार है। सुश्रुत शारीर स्थान नाइन चैप्टर का थर्टीन श्लोक। मूलात् खादंतरम देहे प्रसक्तम स्वभिवाहियत स्रोतसिति विज्ञेयम शिराधमनी वर्जितम। सिरा व धमनियों को छोड़कर किसी मूलभूत छिद्र से देह यानी शरीर के भीतर फैली जो भी वहन करने वाली प्रणाली विशेष है उनको स्रोतस कहते हैं। सिरा धमनी यानी कि आर्टरी और वेन्स को छोड़कर किसी मूलभूत छिद्र, जो मूलभूत छिद्र हैं जो शरीर के अंदर फैली हुई जो भी वहन करने वाली वहन करने वाली प्रणाली विशेष होती है उनको स्रोतस कहते हैं। जो हमारी सिरा धमनी है उनको छोड़ के जो मूलभूत छिद्र से यानी कि शरीर में जहाँ छिद्र होते हैं सिरा धमनी को छोड़ के जो फैली हुई होती हैं भीतर और जो वहन करती हैं प्रणाली विशेष, जो प्रणाली जो वहन करती हैं उनको स्रोतस कहते हैं।
आकाश महाभूत की प्रधानता वाले अर्थात अंदर से अवकाश युक्त उन दृश्य या अदृश्य शरीर अवयवों को स्रोतस कहते हैं। अब जहाँ पे छिद्र हो रहा है, यहाँ पे तो छिद्र की बात हो रही है, कैविटी आ रही है, यानी कि वो हॉलो होगा तो वहाँ पे क्या है, अवकाश, यानी कि जो आकाश महाभूत की प्रधानता होगी तभी तो वहाँ पे स्पेस है। अब आकाश महाभूत की प्रधानता वाले अर्थात आकाश सॉरी अब अंदर से अवकाश युक्त उन दृश्य या अदृश्य शरीर अवयव को स्रोतस कहा गया है। ये दृश्यवान भी हो सकते हैं, अदृश्यवान शरीर अवयवों यानी कि शरीर के वो पार्ट जहाँ पे अंदर से अवकाश अवकाश युक्त हो उनको स्रोतस कहते हैं। स्वरूप, अब स्रोतस का स्वरूप क्या होता है? सब धातु समवर्णानि वृत्त स्थूलान्यूनि च स्रोतांसि दीर्पायान कृत्वा प्रतान सदृशानि च। चरक विमान स्थान फिफ्थ चैप्टर का ट्वेंटी फिफ्थ श्लोक। चरक विमान स्थान फिफ्थ चैप्टर का ट्वेंटी फिफ्थ श्लोक। जिस धातु के जो स्रोतस होते हैं वे उस धातु के समान वर्ण वाले, गोल, मोटे, सूक्ष्म व आकृति में लंबी लता के समान होती हैं। अर्थात लताएं चारों तरफ फैलकर अपनी शाखा प्रशाखाओं से व्याप्त रहती हैं। उसी प्रकार स्रोतस भी अपनी शाखा एवं प्रशाखाओं से सारे शरीर में व्याप्त हैं। सब धातु समवर्णानि वृत्त स्थूलान्यूनि च स्रोतांसि दीर्पायान कृत्वा प्रतान सदृशानि च। अब जिस धातु के जो स्रोतस होते हैं वे उस धातु के समान वर्ण वाले होते हैं। जो हमारे सप्त धातु है, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, ये जो धातुएं हमारी सप्त धातुएं, इनके जो अपने स्रोतस होते हैं वे इन्हीं धातुओं से के समान वर्ण वाले होते हैं, इन्हीं के जैसे ही होते हैं। अगर हमारा जो धातु है वो गोल है तो वह गोल स्रोतस होगा, मोटे हैं तो मोटे होंगे, सूक्ष्म है तो सूक्ष्म होंगे। अगर धातु सूक्ष्म है तो वो हमारा जो स्रोतस है वह भी सूक्ष्म होगा, वह आकृति में लंबी लता के समान भी हो सकता है। अर्थात लताएं जो हैं वो चारों तरफ फैलकर अपनी शाखा और प्रशाखा से व्याप्त रहती हैं। जैसे लताएं चारों तरफ फैल जाती हैं अपनी शाखा और प्रशाखाओं से, उसी तरह जो है स्रोतस भी अपने शरीर, जो हमारा शरीर है उसमें शाखा और प्रशाखाओं में व्याप्त रहता है। अब इसकी स्रोतस की उत्पत्ति व भौतिक संगठन। स्रोतस की उत्पत्ति में आकाश महाभूत प्रमुख है, क्योंकि यहाँ पे हॉलो है, कैविटी स्पेस है। सृष्टि की उत्पत्ति में कारणभूत होने वाले एकाधिक भौतिक सिद्धांत के अनुसार स्रोतस अवयव पंच महाभूत से बने हैं और उनकी उत्पत्ति के समय आकाश महाभूत का आधिक्य होता है। यदि हम एकाधिक भौतिक सिद्धांत के अनुसार देखें तो सृष्टि की उत्पत्ति में कारणभूत जो है पंचमहाभूत हैं, उसी प्रकार जो स्रोतस अवयव हैं इनमें भी, ये भी पंचमहाभूत से ही बने होते हैं। और इसकी उत्पत्ति के समय जो है वो आकाश महाभूत की आधिक्य यानी कि उसकी प्रधानता पाई जाती है। अब स्रोतस के प्राय स्रोतांति रसायन रसायन सिराह धमन्य मार्ग, ये इसके प्राय हो गए। संख्या आचार्य चरक अनुसार देखें तो तेरह होते हैं, आचार्य सुश्रुत अनुसार देखें तो ग्यारह होते हैं, ग्यारह इंटू टू यानी कि दो दो होते हैं ये, तो बाईस हो गए। आचार्य सुश्रुत अनुसार बहिर्मुख जो स्रोतस होते हैं वो पुरुष में नौ और स्त्री में बारह होते हैं, नौ प्लस तीन। अब भेद देखें, अब भेद और जो इनके संख्या है वो एक ही होती है, यानी कि तेरह और ग्यारह। आचार्य चरक अनुसार तेरह, आचार्य सुश्रुत अनुसार ग्यारह। प्राण, उदक, अन्न, रस, रुधिर, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, मूत्र, पुरीष, स्वेद, ये जो है ये आचार्य चरक अनुसार है, जो इन्होंने बताया था चरक विमान स्थान फिफ्थ चैप्टर के सिक्स्थ श्लोक में। प्राण, उदक, अन्न, रस, रुधिर, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, मूत्र, पुरीष, स्वेद। अब अगर हम इसे देखें, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, ये तो हमारे सप्त धातु आ गए और इसमें एंड में हमारा मल आ गया, मूत्र, पुरीष, स्वेद। आगे के प्राण, उदक, अन्न, ये याद करने पड़ेंगे। प्राण, उदक, अन्न, प्राण, उदक, अन्न, रस, रुधिर यानी कि रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, मूत्र, पुरीष, स्वेद, ये हमारे आचार्य चरक अनुसार भेद हो गए। उदक का मतलब होता है जल, ये तेरह भेद हो गए आचार्य चरक अनुसार। अब आचार्य आचार्य सुश्रुत अनुसार देखें तो ये होते हैं ग्यारह, प्रत्येक दो दो स्रोतस होते हैं, तो eleven into two twenty two हो जाएगा। इन्हें योगवाही स्रोतस भी कहते हैं। अब इनके भेद प्राण, अन्न, उदक, रस, रक्त, मांस, मेद, मूत्र, पुरीष, शुक्र, आर्तव। अब इन्होंने जो है मज्जा, अस्थि इनको नहीं लिया है, शुक्र तो है पर हमारा जो है स्वेद नहीं है। प्राण, अन्न, उदक, रस, रक्त, मांस, मेद, मूत्र, पुरीष, शुक्र और आर्तव। सुश्रुत शारीरस्थान नाइन चैप्टर के ट्वेल्थ श्लोक में इन्होंने यह बताए हैं। ये ग्यारह होते हैं और आचार्य चरक अनुसार तेरह होते हैं। इनमें मांस, मेद, अस्थि, मज्जा नहीं पाया जाता। आचार्य सुश्रुत वाले में स्वेद भी नहीं पाया जाता है। यहाँ पे हमारा एक आर्तव ऐड हो जाता है।
प्राण, अन्न, उदक, रस, रक्त, मांस, मेद, मूत्र, पुरीष, शुक्र, आर्तव। और यदि हम आचार्य वाग्भट जी के अनुसार देखें तो दो भेद होते हैं, दृश्य और दृश्य। दृश्य यानी कि ब्राहा, जो हम चर्म चक्षुओं से देख सकते हैं वह बहिर्मुख है। चर्म चक्षु यानी कि जो हमारे नेत्र है, हमारी आइस हैं, उनसे हम उनसे देख सकते हैं। बहिर्मुख ये पुरुष में नौ होते हैं और स्त्री में बारह यानी कि नाइन प्लस थ्री होते हैं। अदृश्य अभ्यंतर, अभ्यंतर जो चर्म चक्षुओं से देखे नहीं जाते। आचार्य चरक के थर्टीन जो हैं ये वो हमारे अदृश्य यानी कि अभ्यंतर में आ जाएंगे, जो हम नहीं देख सकते चक्षु इंद्रियों से। स्रोतस के स्थान मूल। अब ये जो टेबल है ये हमें बाय हार्ट होनी चाहिए, क्योंकि जब एग्ज़ाम में आए तो हम ये टेबल बना सके। स्रोतस नाम, पहले इनके नाम प्राण, उदक, अन्न, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, मूत्र, पुरीष, स्वेद, आर्तव। ये हमारे हो गए स्रोतस, इनके नाम। स्थान आचार्य चरक अनुसार, आचार्य सुश्रुत अनुसार, ये इनके जो होंगे ये इनके मूल स्थान हो गए। ये हमें बाय हार्ट होनी चाहिए टेबल। प्राण व स्रोतस, अब आचार्य चरक अनुसार हृदय और महास्रोतस जो है इसका मूल स्थान हो गया। आचार्य सुश्रुत अनुसार हृदय व रसवाहिनी धमनियाँ। जब हम सुश्रुत जी के अकॉर्डिंग देखते हैं तो हमें काफ़ी सब में धमनियाँ मिलती हैं, रसवाहिनी धमनियाँ, रक्तवाहिनी धमनियाँ, इस प्रकार से, तो थोड़ा इजी भी लगता है आचार्य सुश्रुत वाला। प्राण व स्रोतस, हृदय और महास्रोतस आचार्य चरक अनुसार, आचार्य सुश्रुत अनुसार हृदय व रसवाहिनी धमनियाँ। उदक व स्रोतस, तालु, तालु यानी कि जो हमारे पैलेट होते हैं, हार्ड पैलेट, सॉफ्ट पैलेट, और क्लोम आ जाएगा। अन्न व स्रोतस, अमाशय और वामपार्श्व, अमाशय यानी कि स्टमक, वामपार्श्व यानी कि हमारा बैक। अन्नवाहिनी धमनियाँ व अमाशय आचार्य सुश्रुत अनुसार। रस व स्रोतस, हृदय व दस धमनियाँ और आचार्य सुश्रुत अनुसार हृदय व रसवाहिनी धमनियाँ। रक्त व स्रोतस, यकृत व प्लीना प्लीहा यानी कि यकृत, लिवर, स्प्लीन, प्लीहा, यकृत, प्लीहा व रक्तवाहिनी धमनियाँ आचार्य सुश्रुत अनुसार। मांस व स्रोतस यानी कि मसल के स्रोतस क्या होंगे? स्नायु, त्वक, त्वक यानी कि त्वचा, स्नायु यानी कि लिगामेंट्स, स्नायु, त्वक व रक्तवाहिनी धमनियाँ आचार्य सुश्रुत अनुसार। मेदव स्रोतस, वृक्को व वपावहन, वपा यानी कि वसा, फैट, फैट यानी कि एडिपोज टिश्यू की बात हो रही है, जो हमारे जो किडनी होता है वहाँ पे फैट प्रेजेंट होता है। वृक्को यानी कि किडनी, वृक्को व कटी, कटी यानी कि पेल्विस, यह आचार्य सुश्रुत अनुसार है। अस्थि व स्रोतस हमारे आचार्य सुश्रुत जी ने नहीं माना है और ना ही मज्जा व स्रोतस को माना है। तो आचार्य चरक अनुसार अस्थि व स्रोतस के मूल होते हैं मेद यानी कि जो हमारा बोन मैरो हो गया, उसमें अस्थि में हमारा बोन मैरो पाया जाता है वो हो गया, और जघन आ गया। मज्जा व स्रोतस में अस्थि और संधि, संधि जॉइंट्स को बोलते हैं, अस्थि बोन्स को बोलते हैं, और ये आचार्य सुश्रुत जी ने नहीं माने हैं अस्थि व और मज्जा व स्रोतस। शुक्र व स्रोतस वृषण और शैफ, और आचार्य सुश्रुत अनुसार वृषण व स्तन। मूत्र व स्रोतस में बस्ती और वंशन आचार्य चरक अनुसार बस्ती यानी कि यूरिनरी ब्लैडर, और आचार्य सुश्रुत अनुसार बस्ती व मेढर। पुरुष व स्रोतस में पक्वाशय व स्थूलगुद आचार्य चरक अनुसार पक्वाशय यानी इंटेस्टाइन, स्थूलगुद जो हमारा एनस का पार्ट होता है वो आ जाएगा। पक्वाशय व गुद ये हमारा आचार्य सुश्रुत अनुसार। स्वेद व स्रोतस मेद व लोमकूप, मेद हमारा जो बोन मैरो आ गई वो आ गया, लोमकूप जो हमारे बॉडी हेयर्स हो गए वो आ जाएंगे। और आचार्य जो सुश्रुत जी हैं उन्होंने स्वेद व स्रोतस को माना ही नहीं है, उन्होंने आर्तव स्रोतस को माना है और उसके मूल जो है वह गर्भाशय और आर्तव वाही धमनियाँ आ जाएंगी। और हमारे आचार्य चरक जी ने आर्तव स्रोतस नहीं माना है। आचार्य सुश्रुत अनुसार गर्भाशय व आर्तवाही धमनियाँ। अब पुरुष में जो बहिर्मुख थे जिन्हें हम देख सकते हैं वह कौन से हैं? कान, आँख, मुख, नासा, गुद, मेढ्र। कान यानी कि हमारे ईयर्स, आँख, नेत्र, चक्षु, मुख, आनंद, हम ओरल कैविटी, नासा, नोज, गुद, एनस, मेढर, ये जो हैं ये हमारे जो हो गए बहिर्मुख हो गए। Two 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 one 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 इस प्रकार से ये हमारे टोटल सम अप करेंगे तो नाइन हो जाते हैं। और यदि हम स्त्री में देखें तो नाइन में थ्री और ऐड हो जाते हैं, दो स्तन और आर्तव स्रोतस जो है ऐड हो जाता है और ये हमारा ट्वेल्व हो जाते हैं टोटल। अब लोक पुरुष साम्य सिद्धांत क्या होता है? यावंतो ही लोके भाव विशेष तावंत पुरुषे, यावंत पुरुषे तावंत लोके। चरक शारीर स्थान फिफ्थ चैप्टर का थर्ड श्लोक। यावंतो ही लोके भाव विशेष तावंता पुरुषे, यावंता पुरुषे तावंता लोके। जो भी जिन भी चीज़ों से पृथ्वी संसार लोक में है पाई जाती हैं वह सभी हमारे शरीर में भी होती हैं। उस प्रकार जो हम में है वह संसार में भी चीज़ें होती हैं। जो हमारा सृष्टि है, जो लोक है, वो पंच महाभूत से बना होता है। उसी प्रकार से जो हमारा शरीर है वह भी पंचभौतिक है, उसमें भी पंच महाभूत प्रेजेंट है। तो जो जो एलिमेंट्स हमारे संसार में लोक में पाए जाते हैं वे सभी हमारे बॉडी में भी होते हैं और उसी प्रकार से जो हमारे बॉडी में प्रेजेंट है वही इस संसार में, इस लोक में भी होती हैं। सर्वद्रव्यम पंचभौतिकम अस्मिन् अर्थे, चरक सूत्रस्थान 26 चैप्टर का टेंथ श्लोक। सर्वद्रव्यम पंचभौतिकम अस्मिन् अर्थे, संसार में सब कुछ इन पंचभौतिक से ही बना होता है। आकाश का गुण होता है शब्द, वायु का शब्द प्लस स्पर्श, ऐसे ही ऐड होते जाते हैं। शब्द शब्द पद शब्द, फिर स्पर्श स्पर्श स्पर्श, फिर रूप रूप रूप, रस रस और लास्ट में गंध सिर्फ पृथ्वी में ही पाया जाता है। आकाश में शब्द यानी कि जो हम सुनते हैं वह हमारा शब्द में आ जाता है। श्रोत्र इंद्रिया, वायु, स्पर्श, इसमें हमारी स्पर्श आ जाता है। तेज यानी कि रूप आ जाता है। अग्नि जिसमें होती है उसमें शब्द स्पर्श रूप आ जाता है। जल, शब्द स्पर्श रूप रस, उसमें जल में रस होता है, तो ये चारों गुण आ जाते हैं। और पृथ्वी में शब्द स्पर्श रूप रस गंध हमारे ये जो है ये पांचों ही आ जाते हैं। ये था आज का हमारा लेक्चर। अगर आपको इसके नोट्स चाहिए हैं तो आप Instagram पे भी message कर सकते हैं, ayurved Studies पे आपको इसके PDF notes भी मिल जाएंगे, अवेलेबल करा दिए जाएंगे। Thank you.